अपना रुटबा होता है, मलाल वो करे जो दोड में सामिल ही नहीं थे तकलीप अगर हजार हो तो भी सह लेता है इंसान लेकिन जब कोई अपना दिल दुखाता है तो वो बरदास्त नहीं होता हसकर कबूल क्या कर ली, सजाय मैंने, जमाने ने दस्तूर ही बना लिया वो हमें बता रहे हैं कि नजर अंदाज कैसे करते हैं, एक दिन हम उन्हें बताएंगे कि अपसोस किसे कहते हैं उजाले में हर असलियत कहां नजर आती है, अंधेरा ही बता सकता है कि सिदारा कौन है रिष्टेदार विबक्ष के नेतागी तरह होते हैं, आप चाहे कितना भी अच्छा काम कर लो, लेकिन वो आपकी बुडाई जरूर करेंगे हर किसी के जिन्दिगी में समश्या हैं, लेकिन इन्सान केवल खुद की समश्या को ही सबसे ज़्यादा और बड़ा समश्ता है शिर्फ दोखा देना ही दोखा नहीं होता, बलकि किसी के साथ अपने पन का नाटक करना उससे भी बड़ा दोखा है ब्लेड की धार तेज होती है लेकिन पेर को नहीं काट सकती कुलहाडी मजबूत होती है लेकिन बाल नहीं काट सकती है जिनके पास अपने वो अपनों से जगरते हैं नहीं जिनका कोई अपना वो अपनों को तरस्ते हैं बदल जाती है जिन्दगी की सच्चाई उस वक्त जब गोई हमारा ही हमारे सामने हमारा नहीं रहता है। ना रख उम्मीदे वफा किसी पडिंदे से जब बर निकल आते हैं तो अपने आसियाने को भी भूल जाते हैं। अच्छे लोगों की सबसे बड़ी खूबी यह होती है कि उन्हें याद रखना नहीं पड़ता वो याद रह जाते हैं। किसी का साथ यह सोचकर मत छोड़िये कि उसके पास कुछ नहीं है आपको देने के लिए। बस यह सोचकर उसका साथ निवाईए कि उसके पास कुछ नहीं है आपके सिवा खोने के लिए। जब सवालों के जवाब मिलने बंद हो जाए तो समझ लेना कि एक मोर लेना है रिष्टे और रास्ते दोनों में। खुशी देने वाले अपने तो होते ही हैं पर गम देने वाले भी अजनवी नहीं होते। चाहे कितना भी पैसा कमा लो अगर इज़्जत नहीं कमा पाए तो हमेशा गरीब ही कहलाओगे। पैसे से नहीं मन से अमीर बनो, क्योंकि मंदिर में सोने के कलस भले ही लगे हो, लेकिन माथा तो पत्थर की शीडियों पर ही जुकाना परता है, उनकी फितरत है, वो दर्द देने की रस्म अदा कर रहे हैं, हम भी उसूलों के पक्के हैं, दर्द सहकर भी वपा कर रहे हैं, फ राजा और फकीर, उजालों में मिल ही जाएगा, कोई न कोई, तलास उसकी करो, जो अंधेरों में भी साथ दे, मत करो विश्वास किसी का आज कल, लोग अपने फाइदे के लिए माभी तक मांग लेते हैं, वो बचपन भी कितना हसीन था, जब सरयाम रोया करते थे, अब ए पायद किसी की तलास पूरी हो जाए, कभी इस्वर का नाम जबते जबते, बेवजा आखों में आशु आ जाए, तो समझ लेना संदेश पहुच गया है, दुनिया में कोई भी ब्यक्ति, पुर्ण संसकारी नहीं है, मरने के बाद ही उसे अंतिम संसकार मिलता है, गलत फाहम रखना गलती करने से ज्यादा खतरनाक है, जूट, धोखा और बाने आपको कुछ पल की खुशी देंगे, लेकिन इसकी कीमत आपको भविश्य में चुकानी पड़ेगी, जिन रिस्तों को चीक-चीक कर ये बताना पड़े, कि हमें तुम्हारी जरूरत है, तो समझ लेना कि तुम उनके लिए जरूरी नहीं हो, सच्ची परसंसा उन सब्दों में नहीं, जो किसी के सामने कहे जाए, बलकि उन सब्दों में है, जो पीठ पीछे बोले जाए, और कब, किसका और कितना अपना है, या सिर्फ वक्त बताता है, किसी भी बड़ी सफलता का पहला कदम होता है, एक बड़ी सोच, बड़ा सोचिये, बड़ा सोचने के पैसे नहीं लगते, कोई टोपी, तो कोई पगड़ी बेच देता है, मिले अगर भाव अच्छा, तो जज गुर्शी भी बेच देता है, जब चुबने लगो जमाने के नजर में, तो समझ लेना, कि तुमारी चमक बड़ रही है, कोई इनसान आपको धोखा तवी दे सकता है, जब आप कमजोर और लाचार होंगे, और आपके अंदर भूख होगी सामने वाले के लिए, हजारों मिठाईयां चकी है जमाने में, पर खुशी के आशू से मीठा कुछ भी नहीं है, रिस्तों के बाजार में व कुम्डभण की यादे, आपका विश्वास एक परवत को भी खिसका सकता है, जब की संदेह आपके मन में दूसरा परवत खड़ा कर सकता है, रंग छोड़ते कपड़े और रंग बदलते लोग, कितना भी ब्रांडेडों दिल से उतर ही जाते हैं,